हेलो एवरीवन, twins baby को जन्म देना जितनी खुशी की बात होती है, उतना ही मुश्किल काम भी होता है। जब आपके गर्भाशय में twins बेबी होते हैं तो ऐसे में आपकी ज़िम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है। मतलब आपको अपने लिए और दोनों बच्चों के लिए प्रॉपर पोषक तत्वों का सेवन करना होगा और साथ ही में आपको अपने माइंड और अपनी बॉडी को twins बेबी की केयर के लिए तैयार करना होगा। Twin pregnancy ki tisri timahi में आपको छोटी छोटी बातों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। Twin pregnancy ki tisri timahi सारी गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भरी होती है, क्योंकि इस टाइम Twin pregnancy में कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और आपको बहुत जल्दी जल्दी थकान होने लगती है। इस समय जो आपकी बॉडी है वो आपको और आपके बच्चों को पालने और उनको पोषण देने में मदद करने के लिए बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत कर रहा है। इस दौरान आपके पास बहुत सारे काम हो सकते हैं जिन्हें आपको लगता है कि करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन आप एक बात बहुत अच्छे से ध्यान रखें, आपको Twin pregnancy के कुछ आखिरी हफ्तों में अपना बहुत ही अच्छे से ख्याल रखना है एंड अपनी एक्टिविटीज़ को बहुत ही ज़्यादा सीमित कर देना है और अपनी बॉडी को ज़्यादा से ज़्यादा आराम देना है। आप सिर्फ वही काम करें जो आपके लिए बेहद ज़रूरी हैं, बाकी सारे कामों को आप इग्नोर करें। Twin pregnancy में हर महिला का अलग-अलग तरीके से वजन बढ़ता है, लेकिन Twin pregnancy के दौरान एक स्वस्थ वजन बढ़ने से जन्म के समय जो कम वजन वाले बच्चे होने का रिस्क रहता है वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है। तीसरी तिमाही के दौरान आपके चेकअप ज़्यादा बार हो सकते हैं और आपको हफ्ते में एक बार डॉक्टर को ज़रूर दिखाना है। और तीसरी तिमाही के दौरान आपको अधिक टेस्ट करवाने की भी ज़रूरत हो सकती है, जिसमें आपके twins बेबी के डेवलपमेंट और एमनियोटिक द्रव की जांच के लिए अल्ट्रासाउंड भी शामिल हो सकता है। Twin pregnancy के दौरान आपको प्री मेच्योर डिलीवरी का भी रिस्क हो सकता है। इसका मतलब है कि आपकी डिलीवरी सैंतीस वीक से पहले भी हो सकती है। यदि आपको किसी भी कारणवश टाइम से पहले लेबर पेन स्टार्ट हो जाते हैं तो डॉक्टर आपको बेड रेस्ट भी बोल सकते हैं और साथ ही वो आपके लेबर पेन को रोकने के लिए आपको कुछ मेडिसिन्स भी दे सकते हैं। यदि डॉक्टर को लगता है कि आपकी प्री मेच्योर डिलीवरी को रोका नहीं जा सकता है तो ऐसे में डॉक्टर twins बेबी के फेफड़ों के निर्माण में मदद के लिए आपको कुछ मेडिसिन्स भी दे सकते हैं। और यह जो मेडिसिन्स होती हैं वो जन्म के टाइम अदर हेल्थ प्रॉब्लम की संभावना को भी कम कर सकती हैं। यदि आप में टाइम से पहले डिलीवरी के कोई भी लक्षण दिखते हैं तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को कॉल करना है, जैसे कि प्रत्येक घंटे में चार पाँच से अधिक बार कॉन्ट्रैक्शन होना और इसके अलावा पेल्विक में दर्द होना या फिर ऐसा दर्द होना जो कि लगातार नहीं रहता है और ऐंठन जो कि पीरियड के दर्द की तरह महसूस होती है और पीठ के निचले हिस्से में लगातार दर्द होना एंड पेट दर्द होना और आपको लूज मोशंस भी हो सकते हैं एंड आपके बजाइना से निकलने वाले डिस्चार्ज का रंग बदल जाना या फिर आपको बजाइना से ब्लड आना। अगर इनमें से आपको कोई भी लक्षण महसूस होते हैं तो आपको ऐसे में बिना देरी किए तुरंत डॉक्टर से कॉल करके बात करनी है। और ट्विन प्रेगनेंसी ki tisri timahi के दौरान अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे कि प्री क्लेमेप्सिया की शिकायत होना या फिर प्री टर्म लेबर का रिस्क है, तो ऐसे में डॉक्टर आपको बेड रेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं। तो ऐसे में आपको ये समझना बेहद ज़रूरी है कि आपके डॉक्टर का बेड रेस्ट से क्या मतलब है, क्योंकि कभी-कभी बेड रेस्ट का मतलब होता है कि आपको बार-बार बीच-बीच में आराम करना है और कभी-कभी मतलब होता है कि आपको पूरी तरह से बिस्तर पर ही रहना है एंड कोई भी काम नहीं करना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकन दबाएं ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। सो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में।